Good morning to all of you. आज हम लोग नंबर बेस्ड कोडिंग डिकोडिंग में पढ़ाएंगे और जो आपको वर्ड बेस्ड बताया गया उसी के बेस पर आपका क्या है, नंबर बेस्ड या डिजिट बेस्ड। तो सबसे पहले इसका CONCEPT को देखेंगे कि CONCEPT इसका क्या है। तो नंबर बेस्ड में सबसे पहले देखना ये है आपको कि क्वेश्चन का जो फॉर्मेट रहता है वह किस प्रकार से रहता है। तो सबसे पहले नंबर बेस्ड में देखना है कि क्वेश्चन जो होगा वह किस प्रकार का क्वेश्चन रहेगा और कैसा रहेगा। तो सबसे पहले अगर मान लिया जाए कि हमने कोई वर्ड लिखा, जैसे एक वर्ड लिखा राकेश और इसके कोड को लिखे हम 18 1 11 5 19 8, तो मनीष का कोड क्या होगा। अब रुक जाना है, पहले CONCEPT समझिए कि क्या है CONCEPT। तो पहला CONCEPT डिजिट बेस्ड में याद रखेंगे कि जो वर्ड का लेटर यहां दिया गया है उसके सामने जो डिकोड आपको दिया गया है उसको देखेंगे कि डिकोड क्या दिया गया है। अब यहां से यहां अगर हम देखते हैं तो हमने सबसे पहले आपको क्या बताया है कि सबका अल्फाबेट पोजीशन याद होना चाहिए। क्या होना चाहिए? अगर अल्फाबेट पोजीशन याद है तो आपको खुद पता चल जाएगा कि जो सामने दिया गया डिजिट है वो डिजिट किस प्रकार का है। तो अगर याद है तो सबसे पहले आर का वैल्यू कितना होता है अल्फाबेट में, 18, ए का कितना होता है 1, के का कितना होता है 11, ई का कितना होता है 5, एस का कितना होता है 19, एच का कितना होता है 8। तो हम यहां भी क्या लिखेंगे, एम का 13, ए का 1, एन का 14, आई का 9, एस का 19, एच का। ये कैसे पता चला अल्फाबेट के पोजीशन से? तो क्या-क्या हो सकता है CONCEPT इसका? तो पहला तो अल्फाबेट पोजीशन हम याद रखेंगे, पहला लॉजिक। दूसरा लॉजिक याद रखेंगे कि जो लेटर यहां दिया गया है और यहां आप देख रहे हैं जो, जो डबल डिजिट का है, जैसे 18 है तो इसका कोड क्या लिखेगा, इसका कोड लिखेगा 9, यानी दो डिजिट को क्या करेगा आपस में जोड़ देगा, है ना। ए का 1 ही है, के का कितना है 11, तो कितना हो गया 1 1 2 हो गया।
ई का कितना होता है? पांच, एस का कितना होता है? उन्नीस, नौ एक दस, और दस में फिर दो अंक हो गया, एक और जीरो, उसका भी क्या कर दिया? एक कर दिया, ठीक है। एच का एक लॉजिक यह भी याद रखेंगे। क्लियर हुआ? अब और क्या लॉजिक हो सकता है? अब एक लॉजिक हो सकता है, आर का कितना होता है? अठारह, और आर का अपोजिट आई, आई का कितना होता है? लिखा, ए का अपोजिट कितना होता है? के का अपोजिट पी, पी का हो गया, ई का अपोजिट भी, भी का, एस का अपोजिट एच का, एच का अपोजिट एस का, ये हो गया। और क्या हो सकता है? अब जैसे आर का अपोजिट आई हुआ, ए का अपोजिट जेड हुआ, तो जेड का कितना होता है? छब्बीस, है ना। तो इसको क्या कर देगा? छह दो डबल डिजिट जिसका उसको जोड़ देगा आपस में। फिर क्या करेगा? छह एक, ई का भी है, है ना, तो दो दो आठ सिंगल है, नौ एक दस, फिर इसको क्या कर देगा? क्लियर हुआ? तो अल्फाबेट पोजीशन अगर याद है तो उसका पोजीशन लिख सकता है, उसका अपोजिट लिख सकता है, अपोजिट का सम कर सकता है, सबको जोड़कर भी लिख सकता है। अब एक लॉजिक और क्या हो सकता है? अब मान लिया जाए सारे लेटर्स का, इसका कितना है? अट्ठारह, अट्ठारह एक उन्नीस, उन्नीस से ग्यारह कितना हुआ? उन्नीस से ग्यारह तीस, और तीस पांच, अब पैंतीस उन्नीस, पैंतीस और उन्नीस कितना होता है? पैंतीस बीस, पैंतालीस दस, पचपन, एक कम चौवन हुआ, और चौवन आठ कितना हुआ? चौवन छह साठ दो, तो इसको बासठ भी लिख सकता है। यानी अगर कम डिजिट में दिया हुआ हो, क्या लॉजिक याद रखेंगे? अगर कम डिजिट में दिया हुआ हो यानी उसका संख्या कम हो, दो ही अंक है ना, ज्यादा से ज्यादा तीन अंक होगा, ठीक है, चार अंक तो होगा नहीं। तो इसका मतलब हम समझेंगे कि उसको क्या किया है, सारे लेटर्स के अपोजिट को जोड़ दिया है। क्या किया है? तो अपोजिट को भी जोड़ सकता है, और क्या कर सकता है?
आपस का जो लेटर है उसका जो वैल्यू आया, ये जो वैल्यू है इसको भी जोड़ के लिख सकता है। ठीक है, ये याद रखेंगे। पर्टिकुलर नंबर से गुना भी कर सकता है, अब पर्टिकुलर नंबर से क्या कर सकता है, डिवाइड भी कर सकता है, समझे? गुना भी हो सकता है, डिवाइड भी हो सकता है। और इसमें क्या लॉजिक याद रखेंगे हम लोग, अल्फाबेट पोजीशन। फिर अगर डबल डिजिट में है तो उसको क्या करेगा, आपस में जोड़ सकता है। अपोजिट क्या कर सकता है, अपोजिट जोड़ सकता है। उसका अगर डबल डिजिट में है उसको जोड़ सकता है, ठीक है, गुना कर सकता है, भाग कर सकता है। इतना लॉजिक कंफर्म। और एक लॉजिक जो सबसे ज्यादा पूछा जाएगा, जैसे यहां पर आपको कॉमन देगा, अब इस दोनों वर्ड में कॉमन क्या है, अब यहां लिख दिया आपको समेश, क्या लिख दिया कि समेश का कोड क्या होगा, किसका कोड, समेश का कोड क्या होगा। तो अब आप देखिए कि यहां से देखेंगे हम, ठीक है, तो यहां तो दिया हुआ है आपका, तो समेश का कोड क्या हो जाएगा, इस दोनों वर्ड को मिलाकर बनाया है, तो एस कहां पर है आपका, एस यहां भी है और एस यहां भी है, दोनों जगह इसका क्या है, तो एस का क्या हो गया, ए का यहां भी है, ए यहां भी है, कितना है, वन हो गया। एम का कोड क्या है, तेरह है, तो यहां पर क्या हो गया, तेरह हो गया। ई का कोड क्या दिया हुआ है, ई का पांच, तो यहां पर क्या हो गया, पांच हो गया। एस का क्या दिया हुआ है, उन्नीस दिया हुआ है, ठीक है। एस का क्या दिया हुआ है, तो कहने का मतलब ये हुआ कि वर्ड जो आपको दिया जाएगा, ठीक है, तो एक वर्ड से दूसरा वर्ड भी दे सकता है निकालने के लिए, तो जो जो लेटर होगा वही लेटर यहां भी होगा, या दो वर्ड को मिलाकर तीसरा वर्ड बना लेगा, या थ्री वर्ड को मिलाकर चौथा वर्ड बना लेगा। तो जो कॉमन लेटर होगा और जो उसके सामने डिकोड होगा वही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। तो सबसे ज्यादा Ssc और railway में याद रखिएगा कौन क्वेश्चन आएगा, ये कॉमन बेस्ड आएगा। क्या आएगा, कॉमन बेस्ड आएगा। इसको हमेशा याद रखना है। दूसरा चीज याद रखना है कि कॉन्सोनेंट और वॉवेल पर भी आपको दे सकता है, है ना। अब मान लिया जाए कि कोई वर्ड लिखा, मान लिया जाए संजय लिखा, ठीक है। अब क्या करेगा, एस का उन्नीस लिख दिया, ए का क्या किया, एक लिख दिया, एन का क्या हुआ चौदह, जे का दस, ए फिर एक है, और वाई का ये तो अल्फाबेट पोजीशन हो गया, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि कॉन्सोनेंट का वैल्यू अलग और वोवेल का वैल्यू, अब जैसे वोवेल में ए ई आई ओ यू है, ठीक है, अब क्या करेगा कि इसके अनुसार वन टू थ्री फोर इसके अनुसार भी बिठा सकता है, है ना। अब जैसे सोमू ही दे दिया है ना, तब सोमू को क्या किया, एस का उन्नीस लिख दिया, और ओ का क्या लिख देगा, ए ई आई ओ है तो ओ का कितना है चार, एम का तेरह लिख दिया, आई यू का, अब कहेगा ये कैसे हो गया, सबका अल्फाबेट पोजीशन मिलेगा ही नहीं, लॉजिक आता है ना ऐसा। तो इसका मतलब है कि उसका क्या किया है, जो वोवेल्स है उसका पोजीशन न लिख के उसका जो पोजीशन इन प्लेस है, है ना, पोजीशन इन प्लेस, उसका वैल्यू लिखेगा। और ये सबसे ज्यादा अभी बिहार Ssc के एग्जामिनेशन में पूछा है। तो इस लॉजिक को हम लोग क्या करेंगे, याद रखेंगे। कोई ऐसा भी वर्ड आएगा जिसको क्या करेगा कि क्वेश्चंस जो दिया रहेगा उसमें आपको कॉन्सोनेंट्स का वैल्यू अलग और वोवेल का वैल्यू याद रहेगा। तो क्या क्या CONCEPT समझे? पहला क्या CONCEPT हुआ, अल्फाबेट का पोजीशन, फिर उसका अपोजिट, फिर डबल डिजिट को जोड़कर अपोजिट को भी जोड़कर, ठीक है। फिर क्या कर सकता है, अगर सारे लेटर्स को जोड़कर वैल्यू लिख सकता है, पर्टिकुलर नंबर से गुना कर सकता है, पर्टिकुलर नंबर से डिवाइड कर सकता है, कॉमन ले सकता है, और कॉन्सोनेंट और इतना बात याद रह जाएगा, पक्का बन जाएगा ना क्वेश्चन अपने से, हैं। चलिए तो आगे बढ़े हम लोग। चलिए अब देखिए कितना सुंदर क्वेश्चन है। सोलह माइनस दो बराबर दो और नौ माइनस तीन बराबर जीरो, इक्यासी का क्या दिया, इक्यासी माइनस एक बराबर आठ, तो चौसठ माइनस चार का क्या होगा, दिया हुआ है ना। वोल्टेज कम करो, है ना, जोश में नहीं आना है। तो अब इस पर दिमाग हमको क्या लगाना है, जब भी होगा या क्या होगा, कैलकुलेशन बेस्ड होगा, है ना। तो देखिए कितना आसान है। अब यहां जो दिया सोलह माइनस दो बराबर दो, है ना। तो अब देखिए इसको क्या करेंगे हम, इसको हम करेंगे कि यहां पर जो है क्या दिया हुआ है कि दो और दो, लास्ट दो जो है, दो दो कितना हो गया, और चार का स्क्वायर कितना हो गया।
हो गया? समझ में आया हो? क्या समझे? इस दो और इस दो को ले लिया, लास्ट दो और बराबर के बाद जो दो है, तो दो दो चार का स्क्वायर तीन जोड़ जीरो बराबर तीन, तीन का स्क्वायर हो गया, कोई दिक्कत? एक जोड़ नौ, नौ का स्क्वायर है ना, तो ऐसा कौन सा है? यहां पर क्या हो गया? चार चार, तो आठ का स्क्वायर तो किसका हो जाएगा? नहीं आया हो? चार चार आठ का स्क्वायर, क्लियर हुआ? क्या समझे? ये दो दो चार का स्क्वायर, फिर क्या हुआ? तीन जोड़ जीरो बराबर तीन, तीन का स्क्वायर हो गया, एक जोड़ आठ नौ, नौ का स्क्वायर। अब यहां पर आठ नहीं होगा, है ना? अब यहां पर कौन सा ऑप्शन लें, ये गलती आप लोग किए, इसलिए कभी गलती नहीं करना है, है ना? अब यहां पर ये चार के जगह पर किसको, इसको चूंकि लास्ट लिए हैं ना, जैसे इसको लिए हैं वैसा ही ना लीजिएगा इसको, इसको कहते हैं हीट एंड ट्रायल मेथड। क्या कहते हैं? मतलब क्या हुआ? ऑप्शन देख के आंसर। समझ गया जी? तू भी हाँ में हाँ मिलाया है, नहीं मिलाए हो? चलो तब तुम सही है। तो इस चार में क्या करेंगे, इस चार को क्या करेंगे हम, बराबर कितना हो जाएगा? चौसठ माइनस क्या है, चार बराबर क्या होगा, आएगा ना? तब इसको जोड़ दिए हम, चार चार आठ, आ आठ का स्क्वायर कितना हो गया, यानी आंसर क्या होगा, ये चार होगा, यानी ये होगा। क्लियर हुआ? कोई कंफ्यूजन? आगे बढ़ सकते हैं। लिख लिए? नहीं लिखे? नहीं लिखना है तो लिखिए। और हमेशा याद रखिए कि जब भी क्वेश्चंस को बनाइए तो दिमाग में आपका क्या होना चाहिए, CONCEPT होना चाहिए। अगर CONCEPT नहीं रहेगा तो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, ठीक है। लास्ट में उसको आपको चला जाएगा स्क्रीन पर, ठीक है, लास्ट में चला जाएगा स्क्रीन पर। अब आ जाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है?
सबसे पहले क्या है? दिल्ली, यही है ना? दिल्ली का कोड क्या लिखा है? Seven three five four one, यही है ना? अब फिर क्या लिखा है? कलकत्ता, यही ना है? तो क्या दिया हुआ है? Eight two five eight nine double six two, और क्या है, है ना? अब अगर आपके पास CONCEPT है तो क्वेश्चन क्या होगा? सॉल्व हो जाएगा, है ना? ये कैसे पता चलेगा? कैसे क्वेश्चन को देखेंगे हम? अब इस दोनों वर्ड को देखिए, आप देख रहे हैं ये दोनों क्वेश्चन में क्या सिमिलरिटीज है। अब देखिए कि एल यहां भी है, एल यहां भी है। एल का कोड क्या दिया हुआ है, और यहां भी एल का कोड क्या है, और ये दोनों वर्ड मिला देंगे तो क्या बन जाएगा? बनेगा ना कालीकट? कोई दिक्कत इसमें? तो कालीकट में सी ए एल का कोड क्या है? Eight to five. आई का कोड क्या होगा? आई का क्या दिया हुआ है? वन दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद कट है, तो इस कट का क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा कट का? एट नाइन सिक्स हो गया। यह कैसा क्वेश्चन था? ये कॉमन बेस्ड क्वेश्चन था। और Ssc और railway में आपको सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन जो आता है वो क्या आता है? कॉमन, यानी इसी दोनों वर्ड को मिलाकर तीसरा वर्ड आपको बनाया जाएगा। क्लियर? कोई दिक्कत इसमें? अब अगला क्वेश्चन चले हम लोग, कोई दिक्कत इसमें? अब अगला क्वेश्चन क्या है? अब देखिए कितना सुंदर क्वेश्चन आया है, दिखाई दे रहा है, क्या है? रिक्वेस्ट। आपसे भी ये क्वेश्चन रिक्वेस्ट कर रहा है। क्या कर रहा है रिक्वेस्ट? कि हमको देखिए और हमारा क्या कीजिए, समस्या का निदान कीजिए। तो कैसे करेंगे हम? R five two T U और दूसरा क्या है? एसिड। अब आप अपने ब्रेन को क्या कीजिएगा, हम्म, हमने यह भी CONCEPT आपको बताया है, क्या क्या रिलेशन हो सकता है, कॉन्सोनेंट और वॉवेल का CONCEPT हो सकता है। कैसे पकड़ाया? तो आप जब लिखते हैं ए ई आई ओ यू, एक दो तीन चार पांच, ई का दो दिया हुआ है, ठीक है। और देखिए कॉन्सोनेंट में क्या किया, एक जोड़ दिया है, आर का अट्ठारह, एक जोड़ देंगे क्या होगा, उन्नीस, एस, ई दूसरा नंबर वॉवेल है और क्यू कॉन्सोनेंट है, तो क्या हो गया सत्रह एक अट्ठारह, यू पांचवा नंबर वॉवेल है, ई दूसरा नंबर वॉवेल है और एस कॉन्सोनेंट है, उन्नीस एक बीस, अब बीस एक, क्लियर हुआ? फिर बता रहे हैं। अब देखिए कॉन्सोनेंट में क्या किया है, एक जोड़ा है, अब वॉवेल का क्या किया है, पोजीशन इन प्लेस लिया है। पोजीशन इन प्लेस का मतलब क्या हुआ, ये जो पांच लेटर है ए ई आई ओ यू, ए पहला नंबर वॉवेल, ई दूसरा नंबर वॉवेल, आई तीसरा नंबर वॉवेल, ओ चौथा नंबर वॉवेल, यू पांचवा नंबर वॉवेल। तो आर में आर अट्ठारह होता है, एक जोड़ दिए उन्नीस, उन्नीस क्या हो गया एस, ई दूसरा नंबर वॉवेल है तो दो लिखा, क्यू कॉन्सोनेंट है सत्रह, सत्रह में एक जोड़ दिए अट्ठारह, अट्ठारह क्या हो गया आर, यू पांचवा नंबर वॉवेल है, है ना, फिर ई दूसरा नंबर वॉवेल है, एस का उन्नीस, उन्नीस एक बीस, बीसवां नंबर टी, और टी जो है होता है बीस, बीस में एक जोड़ेंगे हो गया, तो ए का क्या हो जाएगा एक नंबर वॉवेल, और सी तीन है तो तीन एक, आई क्या नंबर वॉवेल हो गया, और डी चार, चार एक हो गया, है ना। अच्छा क्वेश्चन क्या किया है, कॉन्सोनेंट में एक प्लस जोड़ा है, अब वॉवेल का क्या किया है, पोजीशन इन प्लेस लिया है, ठीक है, जिसका जो पोजीशन है उसको यहां पर लिख दिया गया। कोई कंफ्यूजन आप लोग को? ठीक है, तो याद रहेगा, CONCEPT पता है ना अभी हम CONCEPT को हमेशा दिमाग में रखिए, ठीक है। थिंक विदाउट इंक, कलम कम दिमाग, ये हमेशा याद रखना है। लिखने के चक्कर में कम क्या करना है, बनाने के चक्कर में ज्यादा रहना है। मिटा दें इसको, आगे बढ़ें।
अब आ जाइए, ये भी देखिए बड़ा खूबसूरत क्वेश्चन है ये, है ना? क्या है? वर्ल्ड स्कॉटलैंड, क्या दिया हुआ है नंबर बोलिए? One two three four five six seven eight. फिर क्या है? लोन है, क्या दिया हुआ है इसका? वन फोर थ्री फाइव। फिर क्या है? लॉर्ड्स, लॉर्ड्स का क्या दिया हुआ है? एट वन टू फोर। फिर क्या दिया हुआ है? डैन, डैन का क्या दिया हुआ है? डैन का दिया हुआ है फाइव थ्री सेवन। और सन का क्या दिया हुआ है? सन का दिया हुआ है आपको फोर फाइव। और किसका कोड पूछ रहा है, है ना? तो अब क्या करेंगे हम, अब यहां पर स्कॉटलैंड का one two three four five six eight दिया है, लोन का वन फोर थ्री फाइव दिया है, लॉर्ड्स का eight one two four, Dane का फाइव थ्री सेवन और सन का फोर फाइव, है ना। अब आप अपने दिमाग को स्टार्ट कीजिए, क्या है, कुछ आ रहा है समझ में? थोड़ा सा सोचिए, हल्का सा, ज्यादा प्रेशर नहीं देना है दिमाग में। क्या कर सकता है? ऐसी कौन सी बात है जो इसमें है इन संभव में नहीं है? कौन सी बात है इसमें? हम्म, आप सही ट्रैक पर जा रहे हैं, उसमें नहीं है। और डिजिट में ऐसा कौन सा है? थोड़ा सा और बढ़ना है आगे। हाँ, वेरी गुड। अब देखिए, ये जो स्कॉटलैंड है इसके सारे लेटर्स को यहां लिखा गया है, लेकिन एक ही ऐसा लेटर है, कौन? सी, जो यहां किसी में, तो हमने सी को ले लिया है। और यहां का ऐसा कौन सा डिजिट है ये जो इनमें नहीं है, तो सी का क्या हो गया? हो गया आंसर। ये मैट का क्वेश्चन है ये, है ना? क्या किया? मैट, मैनेजमेंट एप्टीट्यूड टेस्ट।
ठीक है, तो ये जो है आपको क्या करना है कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो कंपेयर करना है हमको, कोई भी क्वेश्चन हो, ये क्वेश्चन तो समझ ही गए। अगर अगला भी कोई क्वेश्चन आता है तो आपको क्या करना है, कंपेयर करना है कि ऐसा कौन सा लेटर है जो कहीं भी नहीं है और ऐसा कौन सा डिजिट है जो नहीं है, वही उसका क्या हो जाएगा। क्लियर हुआ? बात आ रही है समझ में? चलिए बेटा आगे बढ़ें। अब देखिए, बस ये आपके लिए है। क्या है क्वेश्चन? एम आई एन, फिर क्या लिखा हुआ है? जे you are. क्या लिखा हुआ है? Three one two five four, फिर क्या लिखा हुआ है? टाडा। क्या है टाडा? Six eight nine eight. अब फिर क्या लिखा है? M A D U R A I, है ना। अब आपको बता देना है इसमें कि हमको करना क्या है। हमने तुरंत बताया है, CONCEPT को दिमाग में रखें। हम्म, क्या कोडिंग डिकोडिंग क्या होता है? कोड किसको कहते हैं? कोड कहता है डिकोड को कि इशारे से चली आती तो तेरा क्या बिगड़ता, और तेरा पर्दा का पर्दा रह जाता और मेरा दीदार हो जाता। यही है इस क्वेश्चन के सच्चाई। समझे बात को? क्या कहा कोड ने डिकोड को कि इशारे से चली आती तो तेरा क्या बिगड़ता। ठीक है, क्या कहा? इशारे से चली आती तो तेरा क्या बिगड़ता, तेरा पर्दा का पर्दा रह जाता और मेरा दीदार हो जाता, है ना। तो वही यहाँ पर इसके लॉजिक को दिया है। ठीक है, ये इसकी बात को जानता है और ये, और इस दोनों को मिला देंगे तो तीसरा भी जानने लग जाएगा, है ना। तो क्या है, एम दोनों को कॉमन लिया है तो एम का क्या हो गया थ्री, ए का क्या हो गया, डी का क्या हो गया, यू का क्या हो गया, आर का क्या हो गया, ए का क्या हो गया, क्या हो गया एट, आई का, आई का वन हो गया।
अच्छा लगा शायरी? हाँ नहीं आया। अब जरा खोल के हम समझावे हो, सब बात खोल के कहा जाता है शायरी में। हाँ विस्तार हो जाएगा ना। चलिए, तो ये क्वेश्चन हो गया, कोई दिक्कत इसमें? समझ में आ रहा है ना CONCEPT? अपने बनाना है फिर आगे। अब आ जाइए, केवल डिजिट ही डिजिट है, क्या है? Two four six eight five, फिर क्या है? Three three seven seven six, अब फिर क्या है? Three five seven nine one, है ना। अब देखिए क्या कहा इसमें, क्या किया है, नंबर से नंबर को मिला दीजिए, डिजिट से डिजिट को। टू में प्लस वन थ्री, फोर में माइनस वन थ्री, सिक्स में प्लस वन सेवन, एट में माइनस वन सेवन, फाइव में plus one six, plus one minus one plus one minus one plus one. तो क्या करेंगे? Plus one minus one plus one minus one plus one. Clear हुआ? तो ऐसा आएगा, तो आंसर क्या हो गया? क्लियर हुआ? क्या तो क्वेश्चन हो गया, समझ में आ रहा है? चलिए अब अगला क्वेश्चन क्या है। अब देखिए, अब लॉजिक आ रहा है समझ में, क्या किया है? पालम का कितना दिया है? फोर्टी थ्री, तो क्या है? सांता क्रूज, यही है ना। तो क्या हो जाएगा इसमें? जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो क्या बताए हैं कि सबके पोजीशन को जोड़ देना है। Six plus sixteen plus one plus twelve plus one बराबर प्लस थर्टीन इजकल टू, ये सबको जोड़िएगा। Nineteen plus one plus fourteen plus twenty plus one plus three plus eighteen plus twenty one plus twenty six, कितना होगा? जल्दी जोड़िए, हंड्रेड ट्वेंटी आया है ना? क्लियर हुआ? तुरंत तुरंत जोड़ना है, समय नहीं देना है इसमें। ये तभी पॉसिबल होगा जब नंबर याद रहेगा, है ना? आ गया लॉजिक समझ में? चलिए।
अब आ जाइए, क्या है? फिफ्टी टू एक्ट फोर्टी एट और बैट। अब देखिए क्या है इसमें कि इसका ट्वेंटी सिक्स होता है, इसको क्या किया? अब ये बताइए कि अब अपने आप दिमाग में आ रहा है लॉजिक, तो CONCEPT याद रहेगा तो बन जाएगा ना क्वेश्चन। हैं, हमको तो बताने की जरूरत नहीं हो रही है। तो 26 को डबल करेंगे 50, अब इसको जोड़ दीजिए one plus three plus twenty, तो 24 हो गया, 48 हो गया, two plus one three plus twenty कितना हो गया? 46 हो गया। नहीं, कोई क्वेश्चन दुनिया का कोई क्वेश्चन हो, बैंक, Ssc, railway, MBA, अगर जितनी बात हमने आपको बताई है अगर उतनी बात याद रह गई तो कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपसे नहीं बनेगा। ठीक है, असाइनमेंट किताब जो बनाना है, जहां से बनाना है उसको बना सकते हैं। अब देखिए ये लिखा हुआ है रीजन, क्या लिखा हुआ है? और रीजन को किससे कोड किया है? 5 से। और ये बिहार Ssc में पिछले बार आया हुआ है और Ssc सेंट्रल में भी आया हुआ है। ये ब्लेब्ड का 7, और फिर क्या है? गवर्नमेंट। आ रहा है ना लॉजिक अपने आप। क्या किया है? ये 6 लेटर है, है ना? और क्या किया है? 6 लेटर है तो 1 माइनस किया 5, और यहां पर कितना लेटर है? 8, 7, यहां कितना है? 10, तो क्या हो गया? 9 हो गया। हम्म, क्लियर हो रहा है ना? कोई दिक्कत नहीं ना है? मन लग रहा है, लग रहा है इसमें ज्यादा क्या? अब आ जाइए, गो का 32, सी का 49, है ना? तो सम का क्या होगा? सोचिए, तू बर्दाश्त करेगा खाली।
आया लॉजिक? देखिए क्या है, जी का अपोजिट क्या होगा? टी, टी का ओ का अपोजिट एल का कितना हो गया? है लिखा हुआ, बताए थे ना, अपोजिट का भी सम कर सकता है। तो एस का अपोजिट एच, एच का एट, एच का अपोजिट एस नाइनटीन, ई का अपोजिट भाई भी, सबको जोड़ेंगे फोर्टी, तो इसका eight plus twelve plus fourteen plus twenty two जोड़िए, कितना हो गया? फिफ्टी सिक्स आया। नहीं समझे आप? एस का अपोजिट एच, एच का एट, ओ का अपोजिट एल, एल का ट्वेल्व, एम का अपोजिट एन, एन का फोर्टीन, ई का अपोजिट भी, भी का ट्वेंटी टू, सबको जोड़िएगा। क्लियर? कोई कंफ्यूजन? पता है ना लॉजिक ये? तब जितना पॉइंट बताएं उसको याद रखना है, कोई क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब आ जाइए, क्या है? M A C H I N E, क्या किया है? उन्नीस सात नौ चौदह पंद्रह बीस ग्यारह, है ना? तो डेंजर क्या किया है इसको? अल्फाबेट पोजीशन याद है ना, तो अपने आप लॉजिक आ जाएगा। एम का thirteen plus six nineteen, one plus six seven, three plus six nine, eight plus six fourteen, nine plus six fifteen, fourteen plus six twenty, five plus six eleven, यानी सब में क्या किया है? प्लस सिक्स। तो यहां भी फोर प्लस सिक्स कितना हो गया? Ten, one plus six seven, fourteen plus six कितना होगा? Twenty, seven plus six thirteen और five plus six eleven, eighteen plus six twenty, है ना? है ऑप्शन में नन ऑफ this. Clear? ये भी बिहार Ssc में पूछा हुआ क्वेश्चन है पिछले बार का। हो गया, आगे बढ़ें। अब है आपका कौन सा क्वेश्चन है?
प्रताप, क्या दिया हुआ है? प्रताप का 16, 18, 1, 21, 16 और क्या लिखा हुआ है? नवीन, है ना? तो क्या किया है इसमें? P का 16, R का 18, A का 1, T का 20, A का 1, P का 16, N का 14, A का क्या हो गया? A का 1, B का 22, I का 9, N का है ऑप्शन में, आंसर हो गया। आ रहा है समझ में? कोई दिक्कत? क्लियर? क्या क्वेश्चन हो गया? अब आ जाइए, क्या है? मोबिलिटी क्या है? Four six two nine three nine two seven, यही है ना? एग्जामिनेशन क्या होगा? आया लॉजिक याद में, दिमाग में? क्या? Very good, very good. M का thirteen, one plus three four, O का fifteen, one plus five six, B का टू, आई का नाइन, एल का twelve, one plus two three, I का नाइन, टी का ट्वेंटी टू प्लस जीरो बराबर टू, वाई का ट्वेंटी फाइव, टू प्लस फाइव, तो ई का फाइव, एक्स का ट्वेंटी फोर तो सिक्स, ए का वन, इसका थर्टीन है तो फोर, आई का नाइन, एन का फोर्टीन है तो फाइव, ए का वन, टी का ट्वेंटी है तो टू, आई का नाइन, ओ का one plus five six, N का हो गया। तो कौन सा है इसमें? सेकेंड आ गया। तो क्या किया है कि लेटर का जो पोजीशन डबल डिजिट में है उसके पोजीशन को ठीक से बैठिए, उसके पोजीशन को भी क्या किया है, ऐड करके उसको लिख दिया है। क्लियर? चलिए अब अगला क्वेश्चन चलें। अब आ गया, बहुत ये भी मैनेजमेंट का क्वेश्चन है। स्मूथ का one three five five seven nine, rough क्या है इसका? Nine seven double five three one, hard nine four nine eight, तो स्टॉप। ये भी आपका मैनेजमेंट का क्वेश्चन है।
क्या हो सकता है? सोचिए, कुछ भी हो सकता है। हम्म, यहाँ कितना लेटर है और यहाँ कितना है? क्या कुछ दिमाग को लगाइए। अब हम बताएं, कितना आसान है। देखिए क्या है, स्मूथ का अपोजिट वर्ड होता है रफ, तो nine seven five five three one, और हार्ड का अपोजिट वर्ड तो क्या हो गया? Eight nine four. क्या समझे, है ना? कैसा क्वेश्चन है? जो ज़्यादा स्पीड में रहे सब क्वेश्चन दे दीजिए, दिमाग लगते रहेगा, लगाते रहेगा, दिमाग में आएगा ही नहीं बात। तो रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है इसमें अंग्रेजी भी है और maths भी, और जीके भी है। कहाँ है जीके? किस चैप्टर में है? एनालॉजी में और क्लासिफिकेशन में, है ना। ये क्वेश्चन समझ गए, ये भी मैथ का क्वेश्चन है। तो आगे बढ़ें हम लोग। अब क्या है? अब तो और बेहतर क्वेश्चन है। क्या है क्वेश्चन, पढ़िए। पी एस क्या है? I C H O, यही है ना, एल ए जेड वाई। क्या है इसका? Zero one two three four five six seven eight, है ना। तो कहा है कि eight seven five point five zero. एक व्यापारी वस्तु की कीमतों को कोड करने के लिए अक्षरों का उपयोग करता है। साइकोलॉजी का क्रमशः जीरो से नौ के रूप में, तो निम्नलिखित कोड आठ सौ पचहत्तर पॉइंट फाइव जीरो के लिए उपयोग है। तो क्या होगा?
कुछ आ रहा है? क्या आ रहा है? इतना अच्छा क्वेश्चन है, कितना अच्छा क्वेश्चन कभी नहीं। ये मैनेजमेंट में नरसिंह मौजी मैनेजमेंट कॉलेज में पूछा है ये, और प्लस बैंक में भी पूछा है ये। मैनेजमेंट का क्वेश्चन आसान होता है लेकिन टेक्निकल होता है वो। कितना आसान है, कुछ करना ही नहीं है, है ना। अब देखिए क्या करना है हमको। अब eight seven five point five zero है तो एट का कोड क्या है, सेवन का कोड क्या है, फाइव का कोड क्या है, पॉइंट है तो आप भी दे दीजिए। अब फाइव का फिर क्या है, ओ, और जीरो का क्या है, क्या दिक्कत है इसमें, है ना। तो क्या हो गया, बात आई समझ में? क्या किया है, एट का क्या हो गया, जेड, ठीक है। फिर क्या है, सेवन का क्या हो गया, ए हो गया। फिर क्या है आपका, फाइव, फाइव का क्या दिया हुआ है, ओ, पॉइंट है यहां पर तो आप भी पॉइंट दे दिए। फिर फाइव का क्या है, ओ, और जीरो का क्या दिया हुआ है, पी, तो Z A O point zero five P. Clear हुआ? तो सिक्सटीन क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो इसको आप लोग को क्या करना है, इसको प्रैक्टिस करना है। हर टाइप का क्वेश्चन बता दिए हैं, तो अगले क्लास में जो है उसको पढ़ाया नहीं जाएगा, है ना। क्या किया जाएगा इसको, अब जो वर्ड बेस्ड हमने पढ़ाया है और जो डिजिट बेस्ड पढ़ाया है, ये दोनों को अपने असाइनमेंट से क्या करना है, प्रैक्टिस करके आना है, और फिर उसको क्या करेंगे हम, डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज इतना ही रहने दें, फिर अगले क्लास में फिर क्या करना है, उसको फिर आगे बढ़ा देना है, ठीक है। तो इसको दिमाग।